हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय पर्यावरण अध्ययन शीतकालीन अवकाश का गृह कार्य। कक्षा है बच्चों पहली, तीन जनवरी 2021 का यहाँ पे हम हल करेंगे प्रश्न। विषय है बच्चों पारिवारिक मूल्य। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो देखिए बच्चों, पहली गतिविधि है सर्दियों के अवकाश में आप अपने परिवार के साथ घर पर होंगे। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ गुणवत्तापूर्ण समय बिताने के लिए क्या योजना बना रहे हैं? कुछ ऐसे मूल्यों का उल्लेख करें जो आप अपने दादा दादी से सीखते हैं। तो देखिए बच्चों, आप सभी को ऐसे मूल्यों का यहाँ पे उल्लेख करना है जो आप अपने दादा दादी से सीखते हैं। बच्चों कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें भी नहीं आती है, आज तक भी हमें नहीं आती है, लेकिन हमारे दादा दादी को आती है। क्योंकि बच्चों हर चीज़ हम पढ़ाई से ही नहीं सीखते हैं, ठीक है। इसके लिए बच्चों क्या होता है, जो बड़े लोग होते हैं उन्हें हर चीज़ का तजुर्बा होता है, ठीक है। तो आप सभी को उन चीज़ों से सीखना चाहिए। तो आप सभी यहाँ पे उन उल्लेखों का मूल्य मूल्यों का उल्लेख करेंगे। अगला है बच्चों प्रश्न पहला, यहाँ अपने परिवार की एक तस्वीर बनाइए या चिपकाइए। तो बच्चों आप सभी को अपने परिवार की यहाँ पे एक तस्वीर बनानी है या फिर चिपकानी है। अगला गृह कार्य बच्चों 6 जनवरी 2021 विषय जल संरक्षण, यानी कि जल को हम किस तरह से बचाएं। गतिविधि पहली, दैनिक जीवन में पानी का उपयोग लिखिए या चित्र बनाइए। तो बच्चों देखिए, आप सभी को पता है कि हमारे दैनिक जीवन में पानी जो है बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, ठीक है। तो पानी हमारे लिए किस किस तरह से ज़रूरी है, उपयोग में लिया जाता है, आप सभी यहाँ पे उसका चित्र भी बनाएंगे और उसका उपयोग भी लिखेंगे। जैसे हाथ धोने के लिए, ठीक है, दांत साफ करने के लिए, करने के लिए, बर्तन साफ करना, बर्तन साफ करना, पौधों को पानी देना, पौधों को पानी देना, खाना बनाने के लिए बच्चों पानी का हमें उपयोग होता है, चाहिए होता है। नहाना, नहाने के लिए हमें पानी की ज़रूरत होती है और पीने के लिए, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से आप सभी उनका उपयोग लिखेंगे यहाँ पे और यहाँ पे उनके चित्र भी बनाएंगे, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से आपको ये प्रश्न हल करना है। अगला प्रश्न है बच्चों, हम निम्नलिखित गतिविधियों के दौरान पानी कैसे बचा सकते हैं? तो बच्चों हम कैसे पानी को बचा सकते हैं? हाथ धोना। तो बच्चों हाथ धोते समय हम पानी कैसे बचाएंगे? तो यहाँ लिखेंगे हाथ धोते समय, हाथ धोते समय साबुन लगाने तक नल बंद रखें, क्योंकि बच्चों अगर हम नल चालू रखेंगे तो पानी बर्बाद ही होएगा। स्नान, नहाते समय, तो बच्चों यहाँ लिखेंगे नहाते समय फव्वारे की जगह बाल्टी में पानी भरकर नहाएं, ठीक है। बर्तन साफ करना, बच्चों बर्तनों को कैसे साफ करेंगे? तो बच्चों इसका मैं यहाँ नीचे लिख रही हूँ, तो यहाँ पे लिखेंगे बर्तन को नल के नीचे नहीं धोएं, नल के नीचे नहीं धोने चाहिए। बाल्टी या बड़े बर्तन में, बड़े बर्तन में पानी लेकर धोएं, ठीक है बच्चों। और कपड़े धोने के लिए तो ये कैसे करेंगे? कपड़ों को संभव हो तो हाथ से धोएं, वॉशिंग मशीन का वॉशिंग मशीन का उपयोग ना करें। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को पानी बचाना है। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को अच्छे से समझ में आया है तो आप सभी वीडियो को लाइक बटन दबा करके ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएँ कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।